Alright check it out guys, स्वागत है आपका स्टोन टेक में। दोस्तों Honor जल्दी अपना इंडियन मार्केट में एक तगड़े Specs वाला 5G smartphone launch करने वाला है, जिसका नाम है Honor 90 gt। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Honor 90 gt की कंप्लीट डिटेल के बारे में। ये mobile India में कब लॉन्च होगा, किस प्राइस पॉइंट पर लॉन्च होगा, क्या इसके Features होंगे और सबसे इंपॉर्टेंट कि आपको ये mobile लेना चाहिए या फिर नहीं, सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस mobile के डिस्प्ले के बारे में, जिसमें आपको 6.7 इंचेस के एक पंच होल के साथ एमोलेड डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी। एस्पेक्ट रेशियो 19.8:9 होगा और स्क्रीन डेंसिटी 436 ppi होगी। अगर बात करें इस mobile के स्क्रीन प्रोटेक्शन की, तो इस mobile में गोरिल्ला ग्लास की स्क्रीन प्रोटेक्शन आपको देखने को नहीं मिलेगी। अगर बात करें इस mobile के वेट की, तो ये mobile आपको 185 ग्राम का देखने को मिलेगा, जो कि इन एंड फील में काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट होगा और इस mobile का रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज होगा। तो ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों आपको इस mobile में डिस्प्ले सेगमेंट एकदम फ्लैगशिप ग्रेड का देखने को मिलेगा। तो कंटेंट वॉचिंग में आपको इस mobile के डिस्प्ले में कोई भी शिकायत देखने को नहीं मिलेगी और इस mobile का इन एंड फील भी आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। अब चलते हैं इस mobile के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस mobile के प्लेटफॉर्म के बारे में। इस mobile में एंड्रॉइड 13 ऑपरेटिंग सिस्टम आपको देखने को मिलेगा। तो आपको इस mobile में थोड़े से ब्लोटवेयर्स भी देखने को मिलेंगे, लेकिन आप उनको बड़े आराम से अनइंस्टॉल कर पाएंगे। चिपसेट स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 होगा, तो आपको इस mobile में काफ़ी पावरफुल प्रोसेसर देखने को मिलेगा। 4 नैनोमीटर प्रोसेसर होने की वजह से ये mobile काफ़ी ज़्यादा एनर्जी एफिशिएंट भी होगा। अगर बात करें इस mobile की परफॉर्मेंस की, तो आप इस mobile से मीडियम टू हाई सेटिंग में काफ़ी अच्छी खासी गेमिंग कर पाएंगे और गेमिंग का वक्त आपको काफ़ी कम हीटिंग इशू भी इस mobile में देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस mobile के ग्राफिक्स की, तो इस mobile में एडिनो 740 जीपीयू आपको देखने को मिलेगा। तो गेमिंग ग्राफिक्स भी आपको इस mobile में एकदम क्रिस्टल क्लियर देखने को मिलेंगे। ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों इस mobile में काफ़ी अच्छा प्लेटफॉर्म होगा। अब बात करते हैं इस mobile के मेन कैमरे की, जिसमें आपको 50 और 12 मेगापिक्सल का एक डुअल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा। कैमरा फीचर में इस mobile में एचडीआर का फीचर भी होगा। अगर बात करें मेन कैमरे की वीडियो क्वालिटी की, तो आप इस mobile से फोर के टेन एटी पी में काफ़ी अच्छी क्वालिटी के फोटोज़ और वीडियो शूट कर सकते हैं। अगर बात करें सेल्फी कैमरे की, तो इस mobile में 16 मेगापिक्सल का एक फ्रंट कैमरा आपको देखने को मिलेगा और फ्रंट कैमरे की वीडियो क्वालिटी टेन एटी पी होगी। तो ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों इस mobile में काफ़ी अच्छा कैमरा सेगमेंट आपको देखने को मिलेगा। अब चलते हैं इस mobile के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस mobile की मेमोरी के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं इस mobile के कार्ड स्लॉट की, तो इस mobile में कार्ड स्लॉट नहीं होगा। इंटरनल मेमोरी 256 GB, 512 GB और 1 टीबी के वेरिएंट में होगी। अगर बात करें इस mobile के रैम की, तो ये mobile आपको बारह जी बी, सोलह जी बी और चौबीस जी बी के वेरिएंट में आपको देखने को मिल जाएगा और इस mobile का स्टोरेज टाइप UFS 4.0 होगा। अगर बात करें इस mobile के साउंड क्वालिटी की, तो इस mobile में एक काफ़ी अच्छी क्वालिटी का स्टीरियो लाउड स्पीकर आपको देखने को मिलेगा और 3.5 एम एम जैक इस mobile में नहीं होगा।
अगर बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की तो इस mobile में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको अंडर डिस्प्ले देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस mobile के अदर सेंसर्स की तो आपको इस mobile में अल्ट्रासाउंड प्रॉक्सिमिटी का फीचर भी देखने को मिलेगा और आपको इस mobile में जायरोस्कोप का एक डेडिकेटेड सेंसर भी देखने को मिलेगा, जो कि इस mobile का काफ़ी अच्छा फीचर होगा। अब बात करते हैं इस mobile के बैटरी की, जिसमें आपको 5000 हज़ार के काफ़ी बड़ी एल बैटरी आपको देखने को मिलेगी। तो बैटरी बैकअप इस mobile का काफ़ी तगड़ा होगा और आपको गेमिंग में इस mobile में कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि आप इस mobile में एकदम नॉन स्टॉप गेमिंग काफ़ी लंबे टाइम तक बिना चार्ज करे बड़े आराम से कर पाएंगे। अगर बात करें इस mobile के चार्जिंग की तो इस mobile में 100 वाट के फास्ट चार्जिंग का फीचर आपको देखने को मिलेगा। तो आप इस mobile को फुल चार्ज सिर्फ 30 मिनट में कर पाएंगे। तो इस mobile में काफ़ी तगड़ा बैटरी सेगमेंट आपको देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस mobile के कुछ कॉमन Features की तो इस mobile में 2.0 टाइप सी यूएसबी पोर्ट आपको देखने को मिलेगा और इंफ्रारेड पोर्ट और एनएफसी का फीचर भी इस mobile में होगा। अब चलते हैं इस mobile के सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस mobile के कलर, प्राइस और रिलीज डेट की। सबसे पहले बात करते हैं इस mobile के कलर की, तो ये mobile आपको ब्लैक, ब्लू और गोल्ड कलर में देखने को मिलेगा। इंडिया में इस mobile का प्राइस तीस हज़ार तीन सौ नब्बे होगा। अगर बात करें इस mobile के रिलीज डेट की तो दोस्तों ये mobile अभी इंडिया में रिलीज नहीं होगा, आपको इस mobile के लिए अभी थोड़ा और वेट करना होगा। तो दोस्तों इस mobile के सबसे बड़े हाईलाइटिंग पॉइंट होंगे इस mobile की डिस्प्ले और प्लेटफॉर्म सेगमेंट। तो मेरे अकॉर्डिंग अगर आपको एक अच्छी परफॉर्मेंस वाला कैमरा फोन चाहिए तो दोस्तों ये mobile आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। तो चलिए अब सबसे आखिर में बारी आती है इस mobile के रेटिंग की। तो इस mobile के सारे फीचरों को देखते हुए इस mobile की स्टोन रेटिंग होगी सेवन आउट ऑफ टेन। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना और कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।